मौनसून सीजन आगामी दीनों में जीरे में मजबूती बनी रहने का अनुमान हैं। उत्तर भारत में अब मौनसून लगबग वापस हो रहा है। उदर हाली में हुई वर्षा के बाद अब गुजरात में अब मौनसुनी वर्षा लगवक समानने हो गई है। गुजरात में जीडे की नई फसल की बुवाई का श्रीगणे जल्द ही होने का नुमान है। वही मसालों के निर्यात में लगातार पांचवे महीने दबा रहा। सितंबर महीने में धनिया, जीरा और हल्दी, तीनों के ही निर्यात में करीब 30-30 फीजदी की गिरावट रही है। लेकिन फेस्टिवल पर घरेलू डिमांड कैसी है और नई फसल कैसी रहने वाली है, इस पर मसालों की कीमते काफी निर्भर करेंगी। नए सीजन में राजे में गुजरात में जीरे की बुवाई में कमी आ सकती है। वहरहाल उंजा मंडी में इस प्रमुक किराना जीन्स की आवग बढ़कर करीब 8-10,000 बोरियों की हो रही है। राजिस्तान के प्रमुक उत्पादक छेतरों में भी हाल ही में अच्छी वर्षा होने की रिपोर्ट्स आई हैं। वर्षा का सीजन अपनी समाप्ती के चरण में होने के कारण गुजरात के किसानों ने अपनी जीरा फसल की विक्रीवी थोड़ी थोड़ी बढ़ानी शुरू कर दी है। वहरहाल उंजा में पिछले कुछ दिनों से जीरे के उठाव में सुधार का रुक बना हुआ है। भाड़े की दर आस्मान पर होने के कारण भी अन्य प्रमुग जीन्सों के साथ-साथ जीरे की निर्यात का अभाव बना हुआ है। बहरहाल उंजा में जीरे की करीब 8-10,000 बोर्यों की आवक होने की जानकारी मिली है। आवक तोलनात्मक रूप से उची होने के बाद भी उंजा में जीरे की कीमत 10,000 रुपे प्रती 20 किलोग्राम बढ़कर फिला 2650-2670 रुपे प्रती 20 किलोग्राम के स्तर पर बनी हुई है। हाल ही में इसमें 100-1,500 रुपे की गिरावट आई थी। भारत के अलावा विश्व में तुर्की और सीरिया को जीरे के अन्य उत्पादक देशों के रूप में जाना जाता है। लेकिन अब अफगानिस्तान तथा इरान भी चुनोती पेश करने लगे हैं। आम तोर पर तुर्की एवं सीरिया में संयूप तुरूप से करीब 35,000 जीरे का उत्पादन होता है और इनकी कॉलिटी भारती जीरे की तुलना में हलकी होती है। इधर अनलोकी प्रक्रिये चालू होने के बाद भी इस्तानियत हो किराना बजार में स्टॉकिस्तों की लेवाली मजबूती ही बनी होने से जीरा समाने 200 तेज होकर फिलहाल 15,000 से 15,200 रुपे प्रती कुंटल के स्थर पर बना हुआ है। हाल ही में इसमें 100 रुपे की मन दी आई है। इस बार मातरा के आधार पर जीरे के निर्यात में 40 प्रतीशत और आई की द्रिष्टी से 28 प्रतीशत की व्रिदी हुई है। अब स्थितियां ऐसी बन रही हैं कि विश्व बजार में मांग वे अपूर्ति केवल भारत से ही पूरी हो सकेगी। और आगामी दीनों में हाजिर में जीरे की कीमतों में मजबूती बनी रहने का अनुमान है। ये पूर्ट माकेटम्स टीवी